दोस्तों एक Kredit loan app से अगर आप भी loan लेना चाहते हो, बहुत ही आसानी से loan मिल जाती है। इस ऐप से loan लेने के लिए दोस्तों आप सभी लोगों को इस ऐप पे अपना फ़ोन नंबर देकर यहाँ पे लॉगिन करना होगा। उसके बाद केवाईसी करानी होगी, जिसमें आपको अपना फ़ोटो, आधार कार्ड की फ़ोटो, पैन कार्ड की फ़ोटो, बैंक अकाउंट की फ़ोटो देनी है और बैंक अकाउंट का नंबर भी दे देना है। उसके बाद ही दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पर क्लिक करने के बाद बता देनी मेरे को तीस हज़ार की loan चाहिए, चालीस हज़ार की loan चाहिए, पचास हज़ार की loan चाहिए, जैसे आप बताओगे वैसे loan मिल जाती है। ये ऐप दोस्तों दावा करती है मैं आपको पाँच हज़ार से लेके टोटल यहाँ पे दोस्तों ढाई लाख रुपए तक की loan दे देता हूँ। लेकिन आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो nineteen point ninety six percentage की एक साल की यहाँ पे ब्याज लगती है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं छः हज़ार छः सौ संतानवे रुपया टोटल ब्याज होता है एक साल के लिए। अगर आप साठ हज़ार का loan लेते हो तो छः महीने की दोस्तों आपको loan मिल जाती है और यहाँ पे आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा और भी loan मिल जाती है कुछ दिन के लिए। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग इस ऐप से loan लोगे साठ हज़ार का तो टोटल दोस्तों संतानवे हज़ार नौ सौ साठ रुपये ही जाएगा टोटल, और यहाँ पे इंटरेस्ट वगैरह भी जोड़ लिया जाता है। दोस्तों आप सभी लोगों को एक Kredit loan app जो है ये एप्लीकेशन इंस्टेंट loan देती है या नहीं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो दोस्तों आपको यहाँ पे लिखा हुआ है पाँच हज़ार से लेकर ढाई लाख रुपये तक की loan दे देगी, इक्यानवे दिन से लेकर तीन सौ साठ दिन के लिए loan दे देगी, दस परसेंट से लेकर दोस्तों यहाँ पे चौबीस परसेंट तक है ब्याज लगभग। दोस्तों अगर आप सभी लोग इस ऐप से तीन सौ दिन के लिए loan लिए हो सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार का, तो यहाँ पर टोटल आपको बारह परसेंट का जो है ब्याज वो देनी होगी। जो दोस्तों टोटल तीन सौ दिन के लिए loan जो लिए हो दस हज़ार का, उस पर जो टोटल ब्याज देनी है वो देनी है नौ सौ छियासी रुपये। यहाँ पे दोस्तों आप सभी लोगों को loan लेने के लिए जो डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी और एलिजिबिलिटी होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इंडियन रहोगे, अठारह साल से ऊपर की उम्र रहेगी तो आप इस ऐप से loan ले सकते हो। आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड भी होनी चाहिए, बैंक अकाउंट भी होनी चाहिए जो एक्टिव हो यानी चलता रहता हो। दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे नीचे में इनकी मेल आईडी देखने को मिल जाती है, जिनके थ्रू दोस्तों आप लोग इनसे डायरेक्टली बात कर सकते हो। रही बात दोस्तों आप सभी लोगों को एक Kredit loan app जो रियल ऐप है या फेक ऐप है, तो देख सकते हो यहाँ पे दस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है, फोर पॉइंट फोर की रेटिंग मिली हुई है। इस ऐप से दोस्तों आप सभी लोगों को loan लेने पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ सकती है, इसलिए ऑल रिव्यूज़ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं लोगों ने यहाँ पे बहुत सारे बताए हैं, रिव्यूज़ दिए हुए हैं। लोग यहाँ पर बता रहे हैं कि फ्रॉड एप्लीकेशन है, loan नहीं देती है। नीचे में आता हूँ तो यहाँ पर भी देख सकते हो लोग बता रहे हैं कि रिजेक्ट कर देती है मेरी जो एप्लीकेशन। मैंने यहाँ पे जो भी अपना केवाईसी करने के बाद यहाँ पे अप्लाई किया था loan के लिए, वो आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों। ये बंदा बता रहा है कि टाइम वेस्ट करता है, loan नहीं देता है। और भी दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे रीज़न हैं, बहुत सारे रीज़न हैं इस ऐप से loan दोस्तों नहीं मिलती है। यहाँ पर देख सकते हैं लोग बता रहे हैं कि फेक एप्लीकेशन है, यूज़र को दोस्तों यहाँ पे सेफ्टी प्रोवाइड नहीं की जाती है और बहुत ही बेकार ऐप है, loan वगैरह नहीं मिलती है। तो I hope दोस्तों समझ में आ गया होगा, एक Kredit loan app से बिल्कुल भी loan नहीं लेना है। अगर loan लेते हो तो फंस जाओगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए।